हिंद भारत, आपकी अपनी आवाज़।
हनीमून के लिए केरल इंडियन ट्रैवलर्स के लिए हमेशा से ही टॉप पर रहा है। प्राकृतिक खूबसूरती से भरा ये राज्य हर साल लाखों पर्यटकों को अपनी ओर खींचता है। हनीमून कपल्स के लिए केरल स्वर्ग के समान है। अगर आप हनीमून के लिए कोई ब्यूटीफुल और कोजी सी जगह ढूंढ रहे हैं तो यहाँ अलोन टाइम स्पेंड करने के लिए काफ़ी जगह है। बैकवाटर रेत से भरे शांत समुद्र तट, हरियाली, कोहरे से ढकी पहाड़ियाँ और इन जैसे अनेक जादुई अनुभव केरल में हर तरफ बिखरे पड़े हैं। तो चलिए आपको ले चलते हैं केरल के खूबसूरत सफ़र पर। पहले चलते हैं मुन्नार। मुन्नार केरल में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली जगहों में से एक है। खासतौर पर हनीमून स्थानों के लिए चाय के बगानों से घिरा ये शहर बहुत ज़्यादा अमीर है। साथ ही यहाँ बहुत ही अलग फूल भी खिलते हैं। हनीमून कपल्स यहाँ की घाटियों, झरनों और चाय के बगानों के साथ कुछ दिन बिताने के लिए यहाँ आते हैं। चाय के बगानों से चलते हुए, हाउस बोट्स पर घूमते हुए, बैक वाटर को एक्सप्लोर करते हुए आप मुन्नार घूम सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं एलेप्पी की तरफ। एलेप्पी यानी अलप्पुझा या फिर जैसा वहाँ के स्थानीय लोग इस शहर को कहते हैं एलेप्पी। एलेप्पी बेहद खूबसूरत जगह है। इस जगह को भी आप अपनी हनीमून ट्रैवलिंग लिस्ट में शामिल कर सकते हैं, जो केरल के सबसे अच्छे हनीमून स्थलों में से एक है। एलेप्पी के समुद्र तट के पास लाइट हाउस और खूबसूरत पार्क कपल्स को बेहद रोमांटिक बना देते हैं। आप यहाँ के बीच से सनसेट या बैकवाटर पर एक हज़ार से ज़्यादा हाउस बोट का नज़ारा देख सकते हैं। बैकवाटर पर बोटिंग करते समय आपको आसपास की हरियाली और तट पर मौजूद कई गांवों की खूबसूरती देखने को मिलती है। अलप्पुझा बीच, अम्बालापुझा श्री कृष्ण मंदिर, कृष्णापुरम पैलेस और मरारी बीच यहाँ देखने लायक जगह है। और अब हम सफर को आराम देते हैं कुमारकोम में। कुमारकोम पहली बार लोक सिटी के रूप में जाने जाने वाला कुमारकोम केरल में हनीमून के लिए एक आदर्श स्थान है। इस शहर में केरल की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील आप देख सकते हैं, जिसे वेमनाड कहा जाता है। झील इस क्षेत्र के लिए विशिष्ट प्राकृतिक प्रजातियों की संपन्नता का केंद्र है। ज़्यादातर हनीमून कपल्स कुमारकोम में कुछ दिन शांति से रहने के लिए आते हैं। सुंदर हाउस बोट्स पर शांत से बैठकर बैकवाटर का मजा लेते हैं। कुमारकोम एक फेमस बर्ड सेंचुरी का घर भी है, जहां कई माइग्रेंट्स पक्षी बदलते मौसम के रूप में देखे जा सकते हैं। कुमारकोम का आदित्यपुरम सूर्य मंदिर काफ़ी फेमस मंदिर है। तो हमारा और आपका साथ में केरल का सफ़र तो पूरा हो गया है, लेकिन आप अपने पार्टनर के साथ हनीमून पे केरल ज़रूर जाइएगा। यकीन मानिए आपको तब भी केरल में उतना ही मज़ा आएगा जितना अभी मेरे साथ घूम कर आया है। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगले सफ़र पर जब आप और मैं एक नई जगह घूमने जाएंगे, लेकिन ये तभी होगा जब आप हिंद भारत को सब्सक्राइब करेंगे।
देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें हिंद भारत। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।